महाभारत धर्म और अधर्म की लड़ाई थी, जिसमें कुछ लोगों ने धर्म का पक्ष चुना और कुछ लोगों ने अधर्म का। महाभारत के काल में भी भगवान राम के वंशज मौजूद थे, लेकिन क्या आप जानते हैं कि न्याय और धर्म के लिए जाने गए भगवान श्री राम के वंशज ने महाभारत की लड़ाई में किसका पक्ष चुना था? चलिए जानते हैं। महाभारत युद्ध की घोषणा होने के बाद Pandav और कौरव अपनी सेना को मजबूत बनाने के लिए अलग अलग राज्यों और प्रांतों के राजाओं से मदद मांगने लगे कि वो इस लड़ाई में उनका साथ दें। उस युग में भगवान राम के वंशज भी शासन में थे और महाभारत एक धर्म के लिए की जाने वाली लड़ाई थी। पांडवों को भगवान Shri Krishna का भी साथ हासिल था, इसलिए उम्मीद की जा रही थी कि अधिकतर राज्य पांडवों का साथ देंगे, लेकिन परिस्थिति इसके उलट थी। कौरवों का पक्ष मजबूत होने के कारण अधिकतर राज्य कौरवों के पक्ष में जा खड़े हुए। सबसे ज्यादा चौंकाने वाली बात तो यह है कि भगवान राम के वंशज भी इस धर्मयुद्ध में कौरवों के पक्ष में खड़े थे। दरअसल भगवान राम के वंशज का कौरवों का साथ देने के फैसले के पीछे एक बहुत बड़ा कारण था, जो उनके साथ हुए अन्याय से जुड़ा था। जिस दौर में महाभारत हुआ, उस समय भगवान राम के पुत्र कुश के बत्तीसवें वंशज अयोध्या के राजा थे। उनका नाम बृहदबल था, जो कि अत्यंत शक्तिशाली और धर्मपरायण राजा माने जाते थे। वे महाभारत युद्ध के सर्वशक्तिशाली योद्धाओं में से एक साबित हुए थे और उनका कौरवों की ओर से लड़ना पांडवों के लिए बहुत बड़ी क्षति थी। लेकिन कौरवों का पक्ष चुनने के लिए उनके पास एक बहुत बड़ा कारण था। पौराणिक कथा के अनुसार जब Pandav महाभारत युद्ध से पहले इंद्रप्रस्थ के स्वामी बने थे, तब उन्होंने एक राजसूय यज्ञ करवाया था। यज्ञ के नियमों के अनुसार Pandav घूम घूम कर सभी राज्यों को अपने अधीन करने लगे। जो राज्य उनकी अधीनता नहीं मानता, उन्हें पांडवों से युद्ध करना पड़ता, और युद्ध में Pandav भाइयों को कौन हरा सकता था। बाकी राज्यों की तरह अयोध्या राज्य को भी अधीन करने भीम पहुंचे, जहां के राजा बृहदबल थे। भीम ने बृहदबल को हराकर अयोध्या को अपने अधीन कर लिया। इसी के बाद से बृहदबल पांडवों से क्रोधित थे और उनसे बदला लेना चाहते थे। पांडवों को सबक सिखाने के लिए ही उन्होंने महाभारत युद्ध में कौरवों का साथ दिया। चूंकि बृहदबल बहुत शक्तिशाली थे और पांडवों के हार का कारण बन सकते थे, इसलिए कृष्ण ने उन्हें समझाने का फैसला किया। बृहदबल पहले ही कौरवों का पक्ष चुन चुके थे, तो उन्हें अंतिम समय में उनका पक्ष छोड़ना अपने मर्यादा के खिलाफ लगा। लेकिन भगवान कृष्ण के आदेश पर उन्होंने युद्ध में अपनी पूरी शक्ति का प्रयोग नहीं किया, बल्कि एक उदासीन योद्धा की तरह लड़े। यही कारण था कि बृहदबल जैसा शक्तिशाली योद्धा भी महाभारत युद्ध के तेरहवें दिन मारा गया।
अर्जुन का पुत्र अभिमन्यु जब चक्रव्यूह को तोड़ने के उद्देश्य से जब चक्रव्यूह में घुसा तो दूसरे द्वार का रक्षक बृहद्बल था, जिससे उसकी भिड़ंत हुई और वह अभिमन्यु के हाथों वीरगति को प्राप्त हुआ। बृहद्बल की मृत्यु के बाद उनके राज्य को उनके ज्येष्ठ पुत्र बृहत्क्षण ने संभाला।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।